हम्म, तो हम पढ़ रहे थे, क्या पढ़ रहे थे हम लोग? Class 11 physics की चैप्टर नंबर 10 जो है mechanical propertiesoffluids, है ना। तो आज ये लेक्चर है नंबर 2, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे आज क्या पढ़ेंगे? pressure के बारे में, है ना। तो देखो pressure होता क्या है, बहुत ही आसान टॉपिक है, ठीक है। तो आज यहाँ पे देखेंगे pressure का डेफिनेशन, pressure का formula क्या होता है, फिर एसआई यूनिट्स क्या होता है, cgs यूनिट क्या होता है pressure का, और फिर हम देखेंगे dimensional formula ऑफ pressure कैसे निकलते हैं, और लास्ट में क्या देखेंगे, एप्लीकेशंस ऑफ pressure. देखो ये एप्लीकेशंस ऑफ pressure, मैंने यहाँ पे 4 applications लिख के रखा है, ठीक है। तो इन सबको हम लोग अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है वीडियो, आप लोग लास्ट तक देखना। देखो तो pressure आप सभी को मालूम है कि force per unit area, okay. तो pressure is equal to आप क्या लिखते आ रहे हो, force per unit area, okay. तो एक एरिया के ऊपर, एक सरफेस के ऊपर जो pressure लगाएँगे, कौन लगाएँगे? आप भी लगा सकते हो, है ना। तो अगर आप लगाओगे ये आपका pressure है, ठीक है। तो अगर एक सरफेस के ऊपर लिक्विड pressure लगाएँगे, मतलब फोर्स लगाएँगे, ठीक है। तो लिक्विड क्या लगाया, लिक्विड ने यहाँ पे सपोज लिक्विड भर के रखा आपने, ओके, क्योंकि देखो ये चैप्टर का नाम ही है फ्लूइड्स, फ्लूइड मतलब हमें मालूम है क्या, एयर भी हो सकता है और लिक्विड भी हो सकता है। तो अभी देखो ये जो लिक्विड है, लिक्विड ने यहाँ पे फोर्स लगाया, इस फोर्स का नाम क्या होंगे, इस फोर्स का नाम होंगे थ्रस्ट। तो लास्ट class में हम लोग ने ये सब देखा था अच्छे से। तो ये जो लिक्विड ने pressure, अ, फोर्स लगाया इस एरिया के ऊपर, इसका मतलब ये क्या है, pressure लगाया लिक्विड ने, ठीक है। तो इसको हम स्पेसिफिकली बोलेंगे लिक्विड ने थ्रस्ट लगाया सरफेस के ऊपर है, ठीक है। और हम लोगों ने प्रूफ भी किया था कल लास्ट लेक्चर में कि ये जो फोर्स लगाते हैं लिक्विड, ये 90 डिग्री टू द सरफेस होते हैं, ठीक है। तो ये लिक्विड इस तरह से कुछ, अ, मतलब 30 डिग्री या 40 डिग्री उस तरह से, उस तरह के एंगल पे लिक्विड फोर्स नहीं लगाते, मतलब फ्लूइड इस तरह के एंगल से फोर्स नहीं लगाते। अगर लगाएँगे किस तरह से लगाएँगे, सरफेस से 90 डिग्री एंगल बना के फोर्स लगाएँगे, ठीक है। तो ये है pressure की formula, force per unit area, जो हमें मालूम है, ठीक है। तो देखो ये जो pressure है, pressure की एसआई यूनिट क्या है, ठीक है। तो एसआई यूनिट को निकालोगे कैसे, देखो, अ, फोर्स का जो एसआई यूनिट है वो हमें मालूम है न्यूटन, है ना, और एरिया का एसआई यूनिट मीटर स्क्वायर। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं न्यूटन मीटर इनवर्स स्क्वायर, है ना। तो इसी को हम कैसे भी लिख सकते हैं, पास्कल, ठीक है।
ओके, ब्लेज पास्कल नाम सुने हो, है ना? तो पास्कल ने एक खतरनाक लॉ दिया था ना, तो उस लॉ की वजह से गाड़ी, गाड़ी में क्या लगते हैं, हाइड्रोलिक ब्रेक, ठीक है। तो जो हाइड्रोलिक ब्रेक इतना बड़ा गाड़ी को एक रुकवा देते हैं इसे, तो वो किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है, पास्कल ने एक प्रिंसिपल दिया था उसी के ऊपर बेस्ड, वो हम लोग देखेंगे नेक्स्ट class में, ठीक है। अभी देखो SI unit of pressure क्या है, पास्कल। तो cgs unit क्या होंगे, cgs unit, तो cgs unit होंगे, ये जो न्यूटन है, न्यूटन का, अ, cgs unit होते हैं डाइन, और मीटर का क्या होते हैं, सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसे डाइन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो मैंने कुछ, अ, एक वीडियो बनाया था शायद इसे, न्यूटन को डाइन में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो हमें पता है one newton is equal to कितना, ten to the power minus five नहीं प्लस फाइव डाइन, ठीक है। तो ये जो वन न्यूटन का कन्वर्जन है टू डाइन, इसको कैसे करते हैं मैंने एक वीडियो बनाया था, ठीक है, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हो, एकदम आसानी से समझा दिया था मैंने, एकदम आसान भाषा में। देखो अभी ये जो cgs unit है, cgs unit किसका, pressure का डाइन सेंटीमीटर इनवर्स स्क्वायर है। तो फिर डिमेंशनल, अ, यूनिट क्या होंगे, डिमेंशनल यूनिट इसको हम निकल सकते हैं। तो देखो न्यूटन मतलब क्या होता है, न्यूटन मतलब केजी मीटर पर सेकेंड, अ, यहाँ पे नहीं आएंगे सेट, ओके लिख देते हैं न्यूटन मतलब केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और नीचे क्या है मीटर स्क्वायर है ना, तो ये मीटर मीटर कट जाएंगे, तो क्या आएंगे केजी मीटर इनवर्स, और ये होंगे सेकेंड इनवर्स स्क्वायर। तो मैं एक बार देख लेता हूँ वीडियो में आ रहा है कि नहीं, हाँ, नहीं आ रहा है, कट गया, ठीक है। तो देखो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ऊपर ही लिख देते हैं ना क्या ये। तो देखो dimensional formula किसका, pressure का, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, KG metre inverse second inverse square ऐसे लिखेंगे, ठीक है। तो केजी मतलब मास, मास का डिमेंशन क्या होता है, मास का डिमेंशन कैपिटल एम से लिखते हैं हम लोग, और मीटर मतलब लेंथ, लेंथ का डिमेंशन हम एल से लिखते हैं, और यहाँ पे इनवर्स लगा देंगे, सेकंड मतलब टाइम, तो टाइम को ऐसे लिखा और यहाँ पे स्क्वायर लगा दिया, ठीक है। तो ये हो गया dimensional formula किसका, pressure का, ठीक है। बहुत ही आसान है। तो ये, ये सब क्वेश्चन में आते हैं, मतलब एग्जाम में आते हैं कि आपको एक मार्क, एक मार्क के लिए दे देंगे या दो मार्क के लिए देंगे कि, आ, बोलेंगे find the dimensional unit of pressure, ठीक है। तो आप इसे निकल सकते हो आराम से, ठीक है। तो अभी हम लोग देखेंगे applications ऑफ pressure, ठीक है। एक एक करके हम समझते हैं। मैं इसको मिटा लेता हूँ पहले। तो नंबर वन एप्लीकेशन क्या कह रहा है आपको, देखो एक बार पढ़ो।
हम्म, तो a sharp knife cuts better than a blunt one, ठीक है। तो इसका मीनिंग ये है कि जो नाइफ होते हैं, नाइफ की जो ऐसे ड्रॉ करते हैं ना नाइफ को, ठीक है, तो ये नाइफ है, ठीक है। अगर ये शार्प नहीं हुआ तो ये अच्छे से कट नहीं सकते, हम जानते हैं, ठीक है। तो चीज़ों को, सब्जी वगैरह को, ओके, लोगों को नहीं, सब्जियों को काट नहीं सकते अच्छे से, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो हमें पता है pressure is equal to क्या, फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है। तो आप यहाँ पे फोर्स लगा रहे हो, यहाँ पे कुछ रखा हुआ है सपोज काटने के लिए, ठीक है, तो आप फोर्स लगा रहे हो ऊपर से, है ना। तो अगर ये एरिया ज़्यादा होंगे, एरिया ज़्यादा होने से क्या होंगे, pressure कम हो जाएंगे, ठीक है। तो एरिया ज़्यादा होने से pressure कम होंगे तो आपको ज़्यादा फोर्स देना होगा कटने के लिए, या तो बोल सकते हो अच्छे से नहीं कटेंगे। सपोज ये एरिया कम हो गया, तो एरिया कम मतलब ये पूरा एकदम तेज हो गया, आपने इसको क्या किया, शार्प कर दिया, तो इस केस में pressure ज़्यादा होंगे तो अच्छे से कटेंगे, वही है। तो फॉर्मूला से हम लोग यहाँ पे देख पाए कि ब्लंट नाइफ अच्छे से नहीं कट सकते, लेकिन शार्प नाइफ अच्छे से कट सकते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो नंबर टू एप्लीकेशन क्या है, railway tracks are laid on wooden sleepers. इसका मीनिंग क्या है, आपने देखा होगा, ये सपोज रेलवे ट्रैक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे रेलवे ट्रैक्स को कैसे रखा जाता है, यहाँ पे इस डायरेक्शन में ऐसे होता है ना, तो कुछ वुडन स्लीपर्स होते हैं इस तरह के, ठीक है। आप देखे हो ये सब फोटो खिंचवाने गए हो इधर, है ना, दोस्तों के साथ जाते हैं लोग रेल पटरी पे फोटो खींचने के लिए, ठीक है। तो अभी देखो ये जो वुडन स्लीपर्स ये क्यों लगाया जाता है, ताकि एरिया बढ़े, ठीक है। तो एरिया अगर बढ़ेंगे तो क्या होंगे, pressure कम होंगे। तो यहाँ पे एरिया बढ़ाने के लिए लगाया जाता है ताकि pressure कम हो, क्योंकि यहाँ पे जो ट्रेन आएंगे ना, ट्रेन तो बहुत भारी होता है, तो बहुत ज़्यादा pressure देंगे कहाँ पे, पटरी में, है ना, तो पटरी तो नीचे धंस जाएंगे, ठीक है। तो नीचे ताकि ऐसा नीचे ना जाए, नीचे ना धंस जाए, तो यहाँ पे क्या लगाया जाता है, एरिया को बढ़ाने के लिए ये जो स्लीपर्स है, वुडन स्लीपर्स, इसे लगाया जाता है, ठीक है। तो एरिया बढ़ेंगे तो क्या, pressure कम हो जाएंगे, है ना। तो pressure कम होने से तो रेल की पटरी नीचे नहीं दब जाएंगे, ठीक है। तो अभी देखो नेक्स्ट क्या बोला कि it is difficult for a man to walk on sand while it is easier for camel, ठीक है। तो कैमल की भी एक फोटो तो लगा के लगा के मैंने एक वीडियो बनाया था, उसका लिंक दे दूंगा, आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं फिर भी समझा देता हूँ, ये जो मैन है, हम लोग मतलब, ठीक है, तो देखो हम लोगों को तकलीफ होता है कहाँ पे, डेजर्ट पे चलने पे, मतलब डेजर्ट यानी सैंड की जो ये होता है ना, सैंड वगैरह, डेजर्ट वगैरह में, तो वहाँ पे चलने में हम लोगों को तकलीफ होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमारा जो ये पैर है, पैर की तलवे बोल सकते हो आप, तो ये कैसा होता है, इसका एरिया कम होता है। तो फिर से हमें मालूम है pressure is equal to force per unit area है कि नहीं। तो एरिया अगर कम होंगे तो pressure क्या होंगे, ज़्यादा होंगे। pressure ज़्यादा होंगे तो हमारे पैर ज़मीन के अंदर घुस जाएँगे, यानी सैंड के अंदर घुस जाएँगे, रेतों के अंदर, ठीक है। तो उस केस में हम लोग को दिक्कतें होंगे, तकलीफ होंगे, क्योंकि होंगे, आपको मालूम है अगर, अ, रेतों के अंदर पैर घुस जाएँगे तो वॉकिंग करने में हमें तकलीफ होंगे। लेकिन ऊँट की केस में, इन द सेंस कैमल की केस में क्या होता है, कैमल के केस में जो पैर की तलवे है कैमल की, ये बड़े होते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब जो एरिया है, एरिया इस बार ज़्यादा हो जाएँगे, है ना। तो अगर एरिया ज़्यादा होंगे तो pressure क्या होंगे, कम होंगे। तो कैमल ऑल्दो इतना भारी है ह्यूमन से, हम लोग उसे, तो कैमल ज़्यादा pressure नहीं देंगे कहाँ पे, रेतों पे, है ना। तो इसका मतलब, आ, अब बोल सकते हो कैमल की पैर अंदर नहीं घुस जाएँगे, है ना। तो उसको तकलीफ नहीं होते, वो आसानी से चल लेते हैं, ठीक है। तो कैमल डेजर्ट पे आसानी से, यानी रेतों पे आसानी से चल सकते हैं, हम एकदम आसानी से नहीं चल सकते, ठीक है। तो अभी देखो नेक्स्ट जो लास्ट है, pins and nails are made to have pointed ends. इसका मतलब जो नेल होते हैं, आपने देखा नेल्स, पिन्स, तो इस तरह के होते हैं ना, एकदम शार्प एंड होते हैं, ये नेल है, ठीक है। तो ये शार्प एंड होता क्यों है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, इसमें सपोज इस नेल को आप, आ, ऐसे हाथों से पीट के मारोगे, ऐसे मतलब अंदर घुसाना है इसको, ठीक है। तो अभी क्या होंगे, आ, ये जो पॉइंट है ये तो एरिया है, तो एरिया कम हो गया है ना। तो एरिया कम होने से फिर से क्या होंगे, pressure ज़्यादा होंगे। तो यहाँ पे एरिया कम हो गया, pressure ज़्यादा हो गया, तो ये नेल आसानी से अंदर घुस जाएँगे, ठीक है। तो इसलिए पिन जो सुई धागा खेलते रहते हो ना आप, मतलब <laughs> सो ये जो सुई धागा है उस सुई में भी क्या होता है, ये जो एंड होता है एकदम पॉइंटेड होता है, ताकि कपड़ों के अंदर से आसानी से घुस जाए, ठीक है। तो इसलिए वही कारण है, मतलब pressure की सेम कारण, ठीक है। तो एरिया कम होंगे तो pressure ज़्यादा होंगे, एरिया ज़्यादा होंगे तो pressure कम होंगे, ठीक है। तो इन्हीं के ऊपर बेस्ड ये सब applications हैं जो बहुत ही आसान है। ये भी आते हैं एग्जाम में, दो मार्क के लिए लिखने के लिए, वन मार्क के लिए दे देंगे, एक दो लिख देना, ठीक है। तो एकदम आसान है, आप लोग कर पाओगे, ठीक है। तो हम लोग नेक्स्ट class में एक काम करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो questions, uh, based on thrust and pressure, ठीक है। तो आप लोगों को कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बोल देना, ठीक है। Okay, thank you.